सो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको template देखने को मिल रहा है। अगर आप यहाँ पर ऐड योर्स पर क्लिक करके इस template को यूज़ करने का ट्राई करते हैं अपने instagram story में, तो आप यूज़ नहीं कर पा रहे हैं। ऐड योर्स का जो ऑप्शन है वो वर्क नहीं कर रहा है। तो ऐसे में आपको क्या करना है जिससे कि आप जो है इस template को अपने instagram story पर लगा सकें, तो इसके लिए आपको कुछ स्टेप्स को फॉलो करना होगा। सबसे पहला काम, आपको आना होगा अपने प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में आने के बाद instagram को सर्च कर लेना है। तो instagram को सर्च कर लेते हैं। instagram आ चुका है। यहाँ से आपको देखने को मिल रहा है instagram का अपडेट मुझे आया हुआ है। अगर आपको भी instagram का अपडेट आया हो तो अपडेट पर क्लिक करें। जैसे आप instagram को अपडेट कर लेंगे, आप देखेंगे जो आपका प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो जाएगा, सिर्फ आपको अपडेट करना होगा। और अपडेट करने के तुरंत बाद एक और आप काम कर सकते हैं, आपको जो है मोबाइल की सेटिंग में आना होगा। सेटिंग में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ और यहाँ पर ऐप्स देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद मैनेज ऐप्स है, इस पर क्लिक करिए। देन उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च बार देखने को मिल रहा है, यहाँ पर आपको instagram को सर्च कर लेना है। तो सर्च कर लेते हैं अपने instagram को। instagram इंस्टा instagram आ चुका है। यहाँ से इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद अब यहाँ से आपको क्या करना है, नीचे क्लियर डेटा देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करिए। इसका क्लियर कैश करिए, देन उसका क्लियर ऑल डेटा भी कर दीजिए। ये काम आपको करना होगा और बैक आ जाना है। देन उसके बाद अपना पावर बटन दबाना है मोबाइल का और अपने यहाँ पर रिबूट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको रिबूट कर लेना अपने मोबाइल को या फिर आपको रिस्टार्ट कर लेना है। दोनों में से आप कुछ भी कर सकते हैं। जैसे आप देखेंगे जो आपकी प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी, फिर आपको देखने को नहीं मिलेगी। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आपके लिए और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइस, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.